हेलो स्टूडेंट, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। सो uh, गाइज, अभी हम लोग आज की डेट के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs है उसको डिस्कस करने वाले हैं। And before starting this lecture मुझे आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देनी है, और इन्फॉर्मेशन ये है कि गाइज अभी जो आप current affairs सुनेंगे वो एक शॉर्ट में मैंने न्यूज आपको बताई है, जो आज की डेट की जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज है, जो आप एज अ सिविल सर्विसेज की आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको इस न्यूज के बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। तो वो पूरी चीज मैंने यहाँ पर कवर की हुई है ए टू जेड, बट ये न्यूज कवर करी है। बट एग्जामिनेशन को क्रैक करने के लिए आपको न्यूज के साथ साथ जो न्यूज से जुड़े जो स्टैटिक पोर्शन जो होते हैं, जनरल स्टडीज के पोर्शन जो होते हैं, वो भी आपको कवर करना बहुत जरूरी है। तो मैंने बताया हुआ है कि उसमें क्या क्या चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो वो आप खुद से भी कवर कर सकते हैं, या फिर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर हर एक टॉपिक जो है वो मिल जाएगा न्यूज का। जो भी न्यूज मैंने अभी यहाँ पर कवर करी है उसका हर एक डिटेल में टॉपिक मिल जाएगा, तो आप उसको भी गो थ्रू कर सकते हैं, राइट, डिटेल में current affairs को कवर करने के लिए। सो, चलिए फिर ये एक इन्फॉर्मेशन शॉर्ट सी आपको देनी थी, और हमारे काफी सारे पेड कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, और पेड कोर्सेज से रिलेटेड अगर आपको जानकारी चाहिए तो आप nine seven one three two eight two eight three eight पर व्हाट्सएप करके कोर्सेज की जानकारी हासिल कर सकते हैं। और नीचे डिस्क्रिप्शन पर आप देखेंगे तो आपको एक Telegram का चैनल भी मिल जाएगा। सो लेक्चर्स की पी डी एफ जो है वो Telegram के चैनल पर हम प्रोवाइड करा देते हैं। सो आप ये lecture को जो है वो कवर करिए, और नीचे कमेंट बॉक्स पर अपना फीडबैक भी जरूर दीजिएगा कि आपको कैसा लगा है। गाइस, सबसे पहली न्यूज में बात हो रही है institute of mathematical sciences Chennai में जो है इसको साठ साल पूरे हो गए। ये इंस्टीट्यूट तीन जनवरी नाइनटीन सिक्सटी टू को बनाया गया था। मैथ साइंस का गठन चेन्नई के अंदर हुआ था, अलादी कृष्णस्वामी के द्वारा किया गया था। और इसमें नोबेल पुरस्कार विजेता सुब्रमण्यम चंद्रशेखर जी के द्वारा जब इस इंस्टीट्यूट का उद्घाटन हुआ था तो सुब्रमण्यम चंद्रशेखर जी ने स्पीच दी थी, तो इसलिए इस, ये इंस्टीट्यूट जो है उसको एक स्पार्क मिल गया था, राइट। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। और नाइनटीन एटी फोर में डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी ने इस इंस्टीट्यूट का चार्ज ले लिया। तो ये इंस्टीट्यूट के बारे में बेसिक सी तीन चार पांच चीजें आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। बाकी नेक्स्ट न्यूज जो आई थी वो रशिया और नाटो से रिलेटेड आई थी। अब यूक्रेन में रशिया ने अपने एक लाख से ज्यादा सैनिक को खड़ा कर दिया यूक्रेन की बॉर्डर पर, यानी कि रशिया के एक लाख से ज्यादा सैनिक यूक्रेन की बॉर्डर पर खड़े हुए हैं, तैनात हैं। तो इसको लेकर यूक्रेन पर एक टेंशन जो है वो क्रिएट हो रहा है, राइट। तो इस चीज को लेकर पूरा मुद्दा था, और रशिया ने डिमांड करी कि नाटो अपनी फोर्सेज जो है वो यूरोपियन कंट्री से हटा ले, राइट। और ये सब इसकी डिमांड थी। हालांकि इस डिमांड को स्वीकारा नहीं है नाटो ने, राइट, क्योंकि आप जानते हैं कि नाटो जो है उसकी बैकिंग यू एस ए के पास हम लोग को देखने को मिलती है, और यू एस ए और रशिया कट्टर दुश्मन हम लोग को देखने को मिलते हैं, राइट। तो ये एक इंटरनेशनल मुद्दा है जिसके बारे में आपको अच्छे से जानकारी होनी चाहिए। बाकी यूक्रेन का मुद्दा क्या है इस पर भी आपको एक बहुत डिटेल में अच्छी जानकारी होनी चाहिए कि पूरा मुद्दा क्या है, क्यों यूक्रेन पर इश्यूज जो है वो चल रहे हैं, उसका पूरा बैकग्राउंड, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, पूरी चीज आपको डिटेल में पता होनी चाहिए, राइट।
सिविल सर्विसेज के लिए। और नाटो के बारे में एक आपको अच्छा आइडिया होना चाहिए, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन जो कि एक इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस है। याद रखना वॉशिंगटन ट्रीटी के तहत इसको स्टैब्लिश किया गया था और ये ट्रीटी साइन हुई थी नाइनटीन फोर्टी नाइन में। और नाटो का हेडक्वार्टर हम लोग को ब्रसेल बेल्जियम के अंदर देखने को मिलता है और इसका एलाइड कमांड ऑपरेशन का हेडक्वार्टर मॉन्स बेल्जियम के अंदर है, राइट। नाटो के अंदर ओरिजिनली बारह सदस्य थे, फिर बाद में जाकर तीस सदस्य जो है वो हो गए। अभी रिसेंटली नाटो के अंदर नॉर्थ मैसेडोनिया ने जो है वो मेंबर बनी थी, नॉर्थ मैसेडोनिया, राइट, सत्ताईस मार्च दो हज़ार बीस को। और नाटो की मेंबरशिप सभी कंट्रीज के लिए ओपन होती है जो यूरोपियन कंट्रीज हैं, और इनको नाटो के प्रिंसिपल्स को फॉलो करना होता है और साथ ही साथ इनको ये सुनिश्चित करना होता है कि ये नॉर्थ अटलांटिक एरिया पे ये मेंबर कंट्री जो है वो सिक्योरिटी बरकरार रखें। तो ये कुछ पॉइंट्स है जिसके बारे में आपको ध्यान में रखना है। अब देखिए N P T non proliferation treaty से रिलेटेड डेफिनेटली क्वेश्चन जो है वो पूछा जा चुका है और बन सकता है, पूछा जा सकता है, तो बहुत इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है। आपको बहुत अच्छे से non proliferation of nuclear weapons की ट्रीटी के बारे में बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, एन पी टी के बारे में। तो अभी ये टॉपिक न्यूज में इसलिए आया है क्योंकि पी फाइव कंट्रीज जो है, क्या आप बता सकते हो नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर पी फाइव कंट्रीज कौन सी है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट नेशन के नाम? तो China, France, Russia, U S A, U K, ये पांच कंट्री हम लोग को देखने को मिलती है। इन्होंने संकल्प लिया है कि एटॉमिक वेपन्स को ये प्रिवेंट करेंगे कि कोई भी कंट्री जो है वो न्यूक्लियर वेपन्स का उपयोग ना करे किसी भी प्रकार के कॉन्फ्लिक्ट में। इस चीज को सुनिश्चित करेंगे पी फाइव कंट्रीज। ये स्टेटमेंट जब जारी किया गया जब एन पी टी न्यूक्लियर वेपन को लेकर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी जो हमें देखने को मिलती है उसका भी एक लेटेस्ट रिव्यू हुआ, राइट। ये एक्चुअली पहले ही हो जाना चाहिए था बट कोविड नाइनटीन के कारण इसको डिले कर दिया गया। तो इसके लेटेस्ट रिव्यू के दौरान पी फाइव कंट्रीज ने कहा कि ये सुनिश्चित करेंगे कि कोई भी कंट्री किसी प्रकार के कॉन्फ्लिक्ट विवाद के समय पर न्यूक्लियर वेपन का, एटॉमिक बॉम्ब्स का जो है वो उपयोग ना करे, राइट। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। और अभी क्या हो रहा है कि मामला बहुत बिगड़ता जा रहा है, रशिया और यू एस ए के बीच में मामला बिगड़ रहा है, यूक्रेन के मुद्दे को लेकर यू एस ए और चाइना के बीच में मामला जो है वो बिगड़ रहा है, राइट। तो ये सब प्रॉब्लम्स हैं जिसके चलते अभी डर है कि कोई कंट्री जो है वो किसी दूसरी कंट्री के ऊपर न्यूक्लियर वेपन जो है वो ना लॉन्च कर दे, तो ये डर है। और इसी डर के कारण हम लोग को देखने को मिल रहा है कि ये पी फाइव कंट्रीज ने एक संकल्प जो है वो लिया है, राइट। तो ये एक जनरल सा आइडिया आपको होना चाहिए। और बाकी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी के बारे में एक अच्छी आपको जानकारी होनी चाहिए कि ये ट्रीटी कब साइन की गई थी। क्या आप मुझे बता सकते हो कि इंडिया नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी की मेंबर है कि नहीं? बताइए नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर। और इस ट्रीटी से रिलेटेड आपको जो भी चीज जानकारी पता है पॉइंट वाइज नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताएं कि ये ट्रीटी किसके लिए। मैं बेसिक सी आपको आइडिया देता हूं कि इस ट्रीटी के तहत मेनली फोकस किया जाता है कि कोई भी कंट्री न्यूक्लियर वेपन्स का उपयोग ना करे, ना न्यूक्लियर वेपन को परचेस करे, और इवन ना ही दूसरी कंट्री जिसके पास न्यूक्लियर वेपन नहीं है, जो कि न्यूक्लियर पावर कंट्री नहीं है, तो उसको भी कोई दूसरी कंट्री उकसाए ना न्यूक्लियर वेपन बनाने के लिए। तो न्यूक्लियर वेपन बनाना बनाने के लिए उकसाना भी जो है वो नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी का वॉयलेशन है।
राइट। तो ये चीज बस आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी के बारे में, राइट, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और गाइस पैंगोंग सो लेक, इस इस पर्टिकुलर झील के बारे में, पैंगोंग सो झील के बारे में आपको बहुत अच्छी जानकारी होनी चाहिए। कहां पर ये झील बताइए, तो लद्दाख में ये झील हम लोग को देखने को मिलती है। इस झील की खास बात यह है कि एल ए सी, आपको पता होगा एल ए सी जो है वो बाउंड्री हम लोग को देखने को मिलती है line of actual control China और इंडिया के बीच में। तो एल ए सी जो है वो इस झील के ऊपर से होती हुई जो है वो गुजरती है, राइट। तो ये एक्चुअली विवाद जो है वो यही है चाइना और इंडिया के बीच में इस झील को लेकर, क्योंकि देखो लैंड जो है, जमीन जो है, जमीन पर आप एक बाउंड्री जो है वो कंस्ट्रक्ट कर सकते हो, बट झील पर कैसे बाउंड्री कंस्ट्रक्ट करोगे? तो विवाद यही है इस झील को लेकर कि इस झील का कितना हिस्सा जो है वो इंडिया के पास आ रहा है, कितनी टेरिटरी इंडिया के पास आ रही है और कितनी टेरिटरी चाइना के पास है। तो ये विवाद हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो एक बेसिक सा आइडिया आपको ये विवाद के बारे में चाइना और इंडिया के बीच का पता होना चाहिए। साथ ही साथ अभी चाइना जो है वो पैंगोंग सो लेक पर एक ब्रिज जो है वो कंस्ट्रक्ट कर रही है, जो कि इस लेक के जो ऊपरी तट जो हम लोग को देखने को मिलती है, या उत्तरी तट जो है या किनारा जो है इस लेक का, और दक्षिणी किनारा जो है यानी कि नॉर्थ बैंक और साउथ बैंक जो है वो आपस में कनेक्ट करेगा ये ब्रिज, राइट। और इस ब्रिज से चाइना को मदद मिलेगी कि चाइना की जो आर्मी है उसका नाम है पीपल्स लिबरेशन आर्मी, तो ये जो है वो इसके साउथ एरिया तक यानी कि नॉर्थ से साउथ तक या आप कह सकते हैं अपर से लोअर एरिया तक जो है वो इस लेक के ये ब्रिज के माध्यम से जो है वो जल्दी पहुंचाया जा सकता है आर्मी को। तो आर्मी का इसमें टाइम जो है वो बचेगा चाइनीज आर्मी का, राइट, एक जगह से दूसरी जगह पहुंचने में। पहले दो सौ किलोमीटर का सफर तय करने में उनको करीब बारह घंटे जो है वो लग जाते थे, अब तीन से चार घंटे में ये सफर जो है वो तय कर लिया जाएगा इस ब्रिज के माध्यम से। तो पाँच सौ मीटर का ये ब्रिज जो है वो बनाया जा रहा है चाइना के द्वारा। और पैंगोंग सो लेक के बारे में आपको बहुत अच्छी जो है वो जानकारी होनी चाहिए, राइट। पैंगोंग, हर एक जानकारी, पैंगोंग सो लेक का मतलब जो है वो कॉन्क्लेव लेक होता है। पैंगोंग का मतलब लद्दाखी में कॉन्केव हम लोग को देखने को मिलता है, और तिब्बत के अंदर सो का मतलब टी एस ओ, सो का मतलब जो होता है वो लेक होता है। तो ऐसे करके पैंगोंग सो लेक ये हम लोग को कॉन्क्लेव लेक देखने को मिलती है। और इसके नॉर्थ साइड में आप देखेंगे इस लेक के अपर रीजन पर तो आपको काराकोरम माउंटेन रेंज जो है वो देखने को मिलेंगी, जो कि Tajikistan, Afghanistan, Pakistan, China, India, right. तो यहाँ पर ये काराकोरम माउंटेन रेंज हम लोग को देखने को मिलती है, क्रॉस करती है माउंटेन रेंज इन इन कंट्रीज को। तो क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि काराकोरम माउंटेन रेंज जो है वो कौन सी कौन सी कंट्री को क्रॉस करती है, तो याद रखना ये कंट्रीज के नाम जो मैंने अभी आपको बताए हैं। और काराकोरम माउंटेन रेंज का ही हिस्सा एक के टू भी है, कंचनजंगा, आपको पता होगा, ये दुनिया की सेकंड हाईएस्ट पीक हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। तो ये चीज आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। पैंगोंग सो लेक के नॉर्थ बैंक के पास में हम लोग को नजर आती है काराकोरम रेंज, राइट। और इसके साउथ बैंक पर हम लोग को और भी काफी सारे माउंटेन्स देखने को मिलते हैं जो नीचे की तरफ जो है वो झुके हुए हैं। यहाँ पर स्पनगुर लेक भी हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। और पैंगोंग सो लेक का पानी जो है क्या वो पीने लायक है कि नहीं, बताओ जरा नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर। तो देखिए गाइस वो पीने लायक नहीं है क्योंकि उसका पानी जो है वो ब्रैकिश है, यानी कि खारा पानी है। हालांकि पानी क्लियर है, क्रिस्टल क्लियर है, पर खारा पानी है, पीने लायक नहीं है।
राइट। तो ये चीज़ है। बाकी डिस्प्यूट के बारे में मैंने आपको छोटा सा आइडिया दिया था। यहाँ पर आठ फिंगर्स का डिस्प्यूट है। क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि आठ फिंगर का डिस्प्यूट किससे रिलेटेड है, एट फिंगर डिस्प्यूट। तो आपको याद रखना है इंडिया चाइना से रिलेटेड एट फिंगर डिस्प्यूट है। ये फिंगर बेसिकली क्या है, ये माउंटेन है, राइट। माउंटेन हम लोग को देखने को मिलते हैं जो नीचे की तरफ झुके हुए हैं और इनका आकार जो है वो एक फिंगर की तरह दिखता है। तो इस आकार को देखकर दोनों कंट्री जो है वो बोलती है कि कितनी फिंगर्स, कितना एरिया जो होगा वो किस कंट्री के, मतलब यानी कि इंडिया के कंट्रोल में कितना एरिया आएगा और कितना एरिया चाइना के कंट्रोल में आएगा। तो इंडिया क्लेम करती है कि फिंगर नंबर एट तक का एरिया जो है वो इंडिया का है और चाइना बोलती है कि फिंगर नंबर टू तक का एरिया ही सिर्फ इंडिया का है, राइट। तो इस प्रकार की विवाद हम लोग को जो है वो दोनों के बीच में देखने को मिलते हैं, राइट। तो ये चीज है जिसके बारे में एक आपको आइडिया होना चाहिए। और बाकी गाइस आर बी आई अब कदम उठा रही है, नेक्स्ट न्यूज की तरफ आगे बढ़ गए हम लोग। आर बी आई अब कदम उठा रही है कि डिजिटल बैंकिंग जो जो आप लोग जानते हैं, अब डिजिटल बैंकिंग के लिए किसकी आवश्यकता होती है, इंटरनेट की आवश्यकता होती है। तो अब ये फोकस कर रहे हैं ऑफलाइन ई पेमेंट्स के ऊपर कि डिजिटल बैंकिंग जो है वो ऑफलाइन जरिए से भी की जा सके, मतलब एस एम एस के माध्यम से, राइट, या फिर कार्ड्स वगैरह के माध्यम से कि आप उसमें रिचार्ज करवा लीजिए और उसको फिर आप स्वैप जो है वो कर लीजिएगा। तो इस प्रकार की टेक्नोलॉजी पर अभी आर बी आई जो है वो काम कर रही है और इस पर आर बी आई ने कदम उठाना शुरू कर दिया। हालांकि पहले भी हमने चर्चा करी थी कि आर बी आई फीचर फोन के जरिए, फीचर फोन यानी कि ये कीपैड वाले फोन जो होते हैं उसके जरिए अब कदम उठा रही है डिजिटल बैंकिंग को बढ़ावा देने की, कि और भी जो लोग हैं जिन लोग को मतलब जैसे वो डिजिटल बैंकिंग, डिजिटल ट्रांजेक्शन अगर करना चाहते हैं और उनके पास इंटरनेट नहीं है तो भी वो कर सकेंगे। तो इसको लेकर अब कदम जो है वो आर बी आई के द्वारा बढ़ाए जा रहे हैं, इसको लेकर ये टॉपिक था। अब फाइव जी टेक्नोलॉजी के बारे में आपको हर एक चीज पता होनी चाहिए। बताओ जरा फाइव जी टेक्नोलॉजी किस गीगाहर्ट्ज पे काम करती है, कितने से कितने गीगाहर्ट्ज पे काम करती है? तो तीस से तीन सौ आपको ध्यान में रखना है, thirty to three hundred gigahertz पे फाइव जी टेक्नोलॉजी जो है वो काम करती है। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। डायरेक्टली इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने कहा है कि गुरुग्राम, बेंगलुरु, कोलकाता, मुंबई, चंडीगढ़, दिल्ली, जामनगर, अहमदाबाद, चेन्नई, पुणे, लखनऊ, हैदराबाद, गांधीनगर, ये कुछ ऐसी सिटीज हैं जहां पर बहुत ही जल्दी जो है वो फाइव जी सर्विसेज शुरू होने वाली है दो हज़ार बाईस में, राइट। और हालांकि सरकार ने कहा है कि अप्रैल मार्च और अप्रैल दो हज़ार बाईस में नीलामी जो है वो कंडक्ट की जाएगी फाइव जी स्पेक्ट्रम की, फाइव जी की नीलामी होगी। बट कुछ कुछ एक्सपर्ट्स का कहना है कि शायद ये नीलामी कुछ समय के लिए टल सकती है क्योंकि अभी भी टेलीकॉम कंपनीज पूरी तरह से रेडी नहीं है, बट फिर भी टेलीकॉम कंपनीज ने टेस्टिंग वगैरह करना शुरू कर दिया है। फाइव जी के ट्रायल्स वगैरह, फाइव जी की टेस्टिंग जो है वो शुरू हो चुकी है और हो सकता है कि दो हज़ार बाईस में हम लोग को फाइव जी जो है वो देखने को मिले और आप लोग फाइव जी का उपयोग जो है वो कर सकेंगे। तो फाइव जी के बारे में तीन चार पॉइंट ध्यान में रखना। फोर जी से ज्यादा स्पीड अब फाइव जी की होने वाली है, तीस से लेकर तीन सौ गीगाहर्ट्ज, ये तो बिल्कुल अच्छे से ध्यान में रखना कि ये इस गीगाहर्ट्ज में ऑपरेट करती है, मिलीमीटर वेव स्पेक्ट्रम में ऑपरेट करती है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। ये तीन बैंड्स हैं इसके, लो, हाई और मिड, लो, मिड, हाई, तीन बैंड्स में ये ऑपरेट करेगी। लेटेंसी इसका काफी कम होता है, रिड्यूस होता है, यानी कि आपका तुरंत जैसे ही आप एंटर दबाएंगे कोई भी वेबसाइट खोलने पर तुरंत जो है वो आपकी वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो काफी फायदे हैं।
फाइव जी टेक्नोलॉजी के। फाइव जी टेक्नोलॉजी की मदद से इंटरनेट ऑफ थिंग्स और भी दूसरी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की टेक्नोलॉजी जो है वो बेटर तरीके से ऑपरेट कर पाएंगी, काम कर पाएंगी। तो पूरी तरह से आपको फाइव जी टेक्नोलॉजी के बारे में पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान में रखना, कई बार लोग बोलते हैं ना कि अरे यार बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंसी है यहाँ पर, तो बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंसी का मतलब बॉडी को हार्म होना, काफी सारे लोग ऐसा सोचते हैं, बट ऐसा नहीं है इस केस में। रेडियो फ्रीक्वेंसी के केस में जितनी हाई फ्रीक्वेंसी होगी उतना कम आ, कम क्या ना के बराबर जो है वो हार्म होगा ह्यूमन को, क्योंकि पूरा जो हार्म होता है वो टिश्यू हीटिंग का होता है। और टिश्यू हीटिंग कब होगी? जब कम फ्रीक्वेंसी होगी और कम फ्रीक्वेंसी के अंदर बॉडी के अंदर पेनिट्रेट कर पाएंगे ये फ्रीक्वेंसी। तो याद रखना जितनी हाई फ्रीक्वेंसी होती है वो लेस हार्मफुल होती है, राइट, क्योंकि वो बॉडी के अंदर पेनिट्रेट नहीं कर पाती, बॉडी के अंदर एंटर नहीं कर पाती। लोगों को लगता है हाई फ्रीक्वेंसी मतलब ज्यादा नुकसान, बट ऐसा नहीं है रेडियो फ्रीक्वेंसी के केस में, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने आपको बताया। बाकी सेमीकंडक्टर से रिलेटेड कुछ समय पहले हमने डिस्कस भी किया था, सरकार सेमीकंडक्टर के ऊपर जो है वो काम कर रही है, राइट। और अभी ये जो टॉपिक आया उसमें बताया जा रहा है कि सेमीकंडक्टर की या फिर ये जो चिप्स जो होती है कंप्यूटर की चिप्स, इनकी शॉर्टेज बहुत ज्यादा चल रही है। और इनकी शॉर्टेज के पीछे का कारण जो है वो एक तो दो तीन कारण है इसके पीछे का। हमारे पास जो है वो क्वालिफाइड स्टाफ नहीं है, हाई क्वालिटी जो इंजीनियर्स नहीं है, मतलब कि जो बोल सकते हैं ना आप हाई क्वालिफाइड इंजीनियर्स वगैरह जो कि नई नई चिप्स डिजाइन कर सकते हैं, मैन्युफैक्चरिंग प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, तो वो ऐसे इंजीनियर्स हमारे यहाँ पर नहीं है, राइट। और साथ ही साथ लॉकडाउन के कारण हम लोग को देखने को मिला है कि लैपटॉप्स का यूसेज जो है वो काफी ज्यादा बढ़ गया है, वर्क वर्क फ्रॉम होम की वजह से काफी सारे लोगों ने लैपटॉप्स लेना शुरू कर दिया, लैपटॉप का यूसेज काफी ज्यादा बढ़ गया है, राइट। तो अब डिमांड जो है वो इंक्रीज हुई और इस डिमांड को फुलफिल जो है वो नहीं कर पा रही है ये ये वाला सेक्टर, यानी कि ये चिप की अगर हम बात करें सेमीकंडक्टर चिप, तो ये डिमांड को फुलफिल नहीं कर पा रही है। तो कह रहे हैं कि सेमीकंडक्टर चिप के प्रोडक्शन को बढ़ाने की जो है वो काफी ज्यादा आवश्यकता है। काफी सारे लोगों ने अलग अलग प्रैक्टिस भी करना शुरू की है। कुछ कंपनीज ऐसी हैं, जैसे चाइना की कंपनी की बात करें हुआवे, तो इन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, स्टोरेज करना शुरू कर दिया, स्टॉक पाइल करना शुरू कर दिया है, यानी कि मार्केट में से जितने भी चिप्स हैं उनको परचेज करना भारी मात्रा में शुरू कर दिया। तो इसके कारण भी हम लोग को देखने को मिल रहा है कि एक इशू आ गया डिमांड सप्लाई का, है ना। तो ये सब चीजें हैं जिसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। और इंडिया भी जो है वो सेमीकंडक्टर को बनाने के लिए कदम जो है वो उठा रही है। अभी कुछ समय पहले हम लोग ये एक ले, लेकर भी आए हैं एक प्रोजेक्ट सेमीकंडक्टर को बूस्ट करने का, बढ़ावा देने का, छिहत्तर हजार करोड़ रुपए का ये हमारा प्रोजेक्ट था, राइट। सेमीकंडक्टर चिप्स, एक्चुअली आप लोग को पता होगा सेमीकंडक्टर चिप्स जो है वो क्या होती है। ये ऐसी चिप होती है जो कंप्यूटर में डलती है। इवन ये जो चिप्स होती है ना, आपके मेमोरी कार्ड जो होता है ना, मेमोरी कार्ड जो स्टोरेज के लिए उपयोग में लिया जाता है, वो चिप है जो मेमोरी कार्ड का काम करती है। और इससे एडवांस चिप भी होती है, जैसे आप अपने लैपटॉप को खोलकर देखिए या मोबाइल को खोलकर देखिए तो अंदर ब्लू या ग्रीन कलर की एक चिप होती है, उसमें आप देखिएगा बीच में छोटे छोटे से डॉट ब्लैक कलर के बने रहते हैं, तो वो चिप्स है। ये पूरा ब्रेन होता है एक सिस्टम का, एक डिवाइस का, तो इतनी एडवांस भी ये चिप्स होती हैं। तो काफी मतलब एडवांस टेक्नोलॉजी है सेमीकंडक्टर की, राइट। तो इस पर जो है वो भी काम किया जा रहा है। तो ये एक आपको आइडिया होना चाहिए। और आज के लिए सिर्फ इतनी ही न्यूज़ थी। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये न्यूज़ जो है वो अच्छे से समझ में आई होगी। तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट lecture में मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, जय हिंद।